भारत बनाम इंग्लाइंड के बीच खेले जा रहे पांचवे टेस्ट मुखाबले में भारतीय टीम ने पहली पारी में 416 रन लगाए आपको बता दे कि भारते कप्तान जस्परीद बुमरा ने आज इस मुखाबले में पहली पारी के दौरान 16 गिंदों का सामना करते हुए नाबाद 31 रन बनाए जस्परीद बुमरा ने इस मैच की पहली पारी में इंग्लाइन के तिगज तेज गिंदबा स्टूर्ट ब्राड को एक ओवर में 35 रन लगाते हुए इतिहास रच दिया इस ओवर में जहां जस्परीद बुमरा ने बल्ले से 29 रन जोड़े लेकिन अब स्टूर्ट ब्राड के इस खराब रिकॉर्ड के चलते सूशल मीडिया पर उनकी खूब खिचाई की जा रही है आपको पता दे कि दो पूर्व भारती खिलाडी विरेंदर सहवाग और वसीम जाफर ने सूशल मीडिया पर स्टूर्ट ब्राड को जम कर ट्रोल किया है जहां विरेंदर सहवाग ने Stuart Broad के बारे में ट्वीट करते हुए कहा कि इस समय Stuart Broad की स्थिती इसके नीचे विरेंदर सहवाग ने बॉलिवुड अभिनेता जावेद जाफरी की तस्वीर लगाई जिसमें लिखा पता नहीं ऐसी सिचुएशन में मैं आगे कैसे आ जाता हूँ इसके अलावा पूर भारती बल्लेबाज वसीम जाफर ने भी Stuart Broad की खिचाई करते हुए लिखा कि Stuart Broad जब बुम्रा को बाउंसर करने का प्रयास करते हैं इस ट्वीट के साथ उन्होंने एक फणी वीडियो भी शेयर किया जिसे भारती फैंस दुआरा काफी पसंद किया जा रहा है आपको बता दे कि Stuart Broad को 15 साल पहले युवराज सिंग ने भी पहले T20 विश्व कप में 6 छक्के जड़े थे और आप जस्परीद बुमरा जैसे पुछले बल्ले बाज ने भी Stuart Broad को एक ओवर में 35 रंजड़ दिये हैं इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है One India के साथ